दोस्तों देखो, वैसे तो देखोगे ना तो दोस्तों यूट्यूब के ऊपर आपने दोस्तों शादीशुदा औरतों को पटाने के ना जाने कितने तरीके, ना जाने कितने मेथड आपने दोस्तों सुने होंगे। और दोस्तों आपने ना मतलब कितने दोस्तों तरीकों को आपने दोस्तों इस्तेमाल भी किया होगा। बट दोस्तों आज ना इस दोस्तों वीडियो के अंदर मैं दोस्तों आपको ना ऐसा दोस्तों एक दोस्तों पावरफुल तरीका मैं दोस्तों आपको बताने वाला हूँ, जिस दोस्तों तरीके का इस्तेमाल अगर दोस्तों आप अपनी ज़िंदगी में करोगे ना तो दोस्तों मैं आपका भाई आपको दोस्तों गारंटी देता हूँ कि दोस्तों इसका इस्तेमाल करने के बाद ना आपको दोस्तों जो भी शादीशुदा औरत, जो भी दोस्तों भाभी जिसकी उम्र ना तीस साल से ऊपर है, जिसके दो तीन बच्चे भी है, तो दोस्तों ऐसी दोस्तों भाभी, ऐसा दोस्तों पटाखा माल आपसे दोस्तों जल्दी से जल्दी आपसे दोस्तों सेट हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों ऐसा मैंने ना मेरे दोस्तों ज़िंदगी में खुद दोस्तों करा है और दोस्तों इसका ही इस्तेमाल करके मैंने दोस्तों मेरे ज़िंदगी में ना दो तीन भाभियों को, मतलब दोस्तों आपको विश्वास नहीं होगा बट दोस्तों दो तीन भाभियों को ना ऐसे दोस्तों चुटकी बजाते, मतलब ऐसी भाभियों को मैंने दोस्तों सेट करा था। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा दोस्तों क्वालिटी वीडियो आपको दोस्तों कहाँ पर भी देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आपका भी फर्ज है कि दोस्तों वीडियो को पूरा देखें। तो दोस्तों बिना कुछ टाइम पास करे सीधी बात नो बकवास, चलो शुरू करते हैं आज के इस धमाकेदार वीडियो को। दोस्तों देखो, अगर आपको ना किसी भी दोस्तों शादीशुदा औरत को, किसी भी दोस्तों भाभी को अगर दोस्तों आपको ना अपने ऊपर अगर इम्प्रेस करवाना होगा, अगर उसको ना अपनी दोस्तों बनाना होगा, उसको दोस्तों सेट करना होगा, तो दोस्तों सबसे पहले ना आप दोस्तों उस औरत का और दोस्तों उसका हस्बैंड का जो दोस्तों रिश्ता होगा ना, उस रिश्ते को दोस्तों ध्यान से देखो। क्या बोला मैंने? उस औरत का और उसके हस्बैंड का, मतलब दोस्तों औरत का हस्बैंड के साथ और दोस्तों हस्बैंड का औरत के साथ रिश्ता कैसा है, इस रिश्ते को दोस्तों आप ना सबसे पहले ध्यान से ऑब्जर्वेशन करो। और दोस्तों ऑब्जर्वेशन करने के बाद ना दोस्तों उसका दोस्तों जो हस्बैंड होगा ना, उसका दोस्तों जो पति होगा ना, तो उसके पति की जो दोस्तों दुखती नस होगी ना, अभी दोस्तों दुखती नस का दोस्तों मतलब क्या होता है कि दोस्तों उसकी कमजोरी, मतलब दोस्तों उसका हस्बैंड है ना वो किस जगह पर कम पड़ रहा है, तो दोस्तों उस दोस्तों दुखती नस को ना आप दोस्तों पकड़ो। जैसे कि दोस्तों फॉर एग्जाम्पल उसका पति ना उसको समय नहीं देता, इसके लिए मतलब उसके औरत को ना अकेला अकेला लगता है, मतलब दोस्तों उसका पति ना जो उसके लिए नहीं करता और जिस वजह से वो औरत ना अपने हस्बैंड से असंतुष्ट है, तो दोस्तों मतलब दोस्तों वो दोस्तों चीज़ें ना आप दोस्तों उसके लिए करो दोस्तों। इससे दोस्तों क्या होगा कि दोस्तों अगर आपने ना उन चीज़ों को करा जो चीज़ें ना उसका हस्बैंड भी बिल्कुल भी नहीं कर रहा था, या फिर दोस्तों आपने ना उस औरत को वो चीज़ें लाकर दी जो चीज़ें ना उसका हस्बैंड भी उसको नहीं दे सकता था, ऐसा करने के बाद ना दोस्तों क्या होगा कि दोस्तों उस औरत को लगेगा कि देखो देखो जो सुख ना जो मेरा हस्बैंड है वो भी मुझे नहीं दे रहा था, तो वो सुख ना मतलब इस बंदे ने मुझे दिया, मतलब जो चीज़ें ना जो मेरा हस्बैंड है वह भी मुझे नहीं दे रहा था, तो उन चीज़ों को इस बंदे ने मुझे दिया। मतलब दोस्तों अगर मैं आपको ना एकदम दोस्तों शॉर्ट फॉर्म में अगर दोस्तों बताने जाऊँ ना तो दोस्तों आप ना उसके सामने उसका दोस्तों जो हस्बैंड होगा ना उससे भी अच्छा पुरुष आप दोस्तों बनकर दिखाओ। मतलब दोस्तों उसको ऐसा लगना मांगता है कि जो मेरा हस्बैंड है ना वो एकदम बेकार है और यह जो बंदा है ना, यह बंदा जो मेरा हस्बैंड है ना उससे लाख गुना ज़्यादा यह बंदा अच्छा है। और दोस्तों जिस दिन जिस समय उस दोस्तों औरत को ऐसा लगेगा ना कि यह बंदा जो मेरा हस्बैंड है ना उससे लाख गुना ज़्यादा यह बंदा अच्छा है, तो दोस्तों उसी दिन उसी समय वो दोस्तों औरत ना दोस्तों आपको दोस्तों पसंद करने लगेगी। क्योंकि दोस्तों ऐसा मैंने ना मेरे दोस्तों ज़िंदगी में खुद दोस्तों एक्सपीरियंस करा है। और दोस्तों शादीशुदा औरतें ना तभी दोस्तों किसी पराये पुरुष को ज़्यादातर दोस्तों भाव देती है जब दोस्तों वह पराया पुरुष ना उनके हस्बैंड से भी ज़्यादा अच्छा होता है। अगर दोस्तों कोई भी पराया पुरुष अगर दोस्तों उस औरत के हस्बैंड से भी एकदम दोस्तों बेकार होगा तो दोस्तों ऐसे दोस्तों पुरुष को ना औरत दोस्तों बिल्कुल भी भाव दोस्तों बिल्कुल भी नहीं देती। इसके लिए दोस्तों आप ना उसको ऐसा दिखाओ और दोस्तों उसको अंदर से ऐसा दोस्तों लगना मांगता है कि आप ना उसके हस्बैंड से एकदम लाख गुना ज़्यादा आप मतलब उसके हस्बैंड से एकदम अच्छे हो, ऐसा दोस्तों उसको दोस्तों लगना मांगता है, तो ही दोस्तों वो औरत ना आपसे दोस्तों पटेगी। तो दोस्तों I hope जो मैंने आपको बताया वो दोस्तों आपको समझ में आया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहो, हैप्पी रहो, खुद का ख्याल रखो। Love you so much all of you.